अनुपमा सीरियल में बुधवार का एपिसोड बहुत खास रहेगा क्योंकि एक तरफ जहां अनुज कपाड़िया की मोहब्बत का सबूत अनुपमा को मिलेगा, वहीं यशदीप का प्यार कितना खोखला था ये भी दर्शकों के सामने आ गया है। शो की शुरुआत होगी उस सीन से जिसमें आप देखेंगे कि अनुपमा रेस्त्रां में जांच-पड़ताल कर रहे अधिकारियों को रोकने की कोशिश करेगी। वो उनसे कहेगी कि खोजबीन करनी है तो कीजिए, लेकिन कम से कम तोड़फोड़ तो मत कीजिए। इसी दौरान अनुज कपाड़िया अपनी एक्स वाइफ का साथ देगा और हर किसी को ये समझाने की कोशिश करता दिखेगा कि अनुपमा ने कुछ गलत नहीं किया है। फूड डिपार्टमेंट के अधिकारी किसी की नहीं सुनेंगे और कुछ ही देर में अनुपमा, यशदीप, बीजी और रेस्त्रां का पूरा स्टाफ सड़क पर होगा। मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए अनुज कहेगा कि ये किसी की साजिश है और अनुपमा ने कुछ नहीं किया है। वहीं अनुपमा जब बीजी को संभालने की कोशिश कर रही होगी तो उसे यशदीप का बिल्कुल अलग ही रूप देखने को मिलेगा। हर वक्त अनुपमा से मुस्कुराकर बात करने वाला यशदीप जो अनुपमा से अनुपमा जी कहकर बात करता था, वो अनुपमा से बदतमीजी से बात करेगा और उस पर दोष मढ़ते हुए कहेगा कि वो इस लायक ही नहीं है कि इतना बड़ा बिजनेस संभाल पाती। यशदीप कहेगा कि अनुपमा से सब बर्बाद कर दिया और अब जाए जाकर अपने बच्चे और एक हस्बैंड को संभाले, क्योंकि वो शायद इसी के लायक है। अनुपमा रोने लगेंगी और यशदीप बीजी से माफी मांगेगी। इसी बीच लोग पत्थरबाजी शुरू कर देंगे। एक पत्थर बीजी को लगेगा और दूसरा अनुपमा को। अनुज को भी चोट आएगी, लेकिन अनुपमा अभी भी बीजी को संभालने में लगी रहेगी। वहीं अनुज अपनी एक्स वाइफ को संभालने की कोशिश करेगा। उधर इंडिया में वनराज शाह ये सब टीवी पर देखकर बहुत खुश होगा। लोगों की पत्थर बरसा रही भीड़ में खड़े गुलाटी के चेहरे पर भी मुस्कान होगी। उधर कपाड़िया मिशन में श्रुति के पास फिर से किसी का फोन आया होगा, जिसके बारे में पूछने पर वो आध्या से झूठ कहेगी कि ऑफिस से किसी का कॉल था। शाह निवास में बापूजी की तबीयत खराब होने पर वनराज तोशु को वीडियो कॉल करेगा कि पूछ सके वहां क्या हो रहा है। जब तोशु वीडियो कॉल पर बात कर रहा होगा तभी वहां अनुपमा तोशु के घर पहुंच जाएगी और तोशु का कॉलर पकड़कर उसे थप्पड़ मारेगी। वो उससे पूछेगी कि उसने आखिर ऐसा क्यों किया। वीडियो कॉल पर शाह परिवार के लोग ये सब देख रहे होंगे।